गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपना YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की the Hindu editorial vocabulary की। vocabulary से आज का पहला वर्ड है अनवारंटेड। अनवारंटेड वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अनवारंटेड का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो बिल्कुल ही अन्याय संगत हो, जिसे स्वीकार ही ना किया जा सके, बेबुनियाद होना, निराधार होना, कोई चीज़ बिल्कुल से असंगत होना, अनुचित होना, उसे बोला जाता है अनवारंटेड। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं अनजस्टिफाइड, अनड्यू, अनजस्टिफिएबल और अनरीजनेबल। एंटोनिम्स है जस्टिफाइड, रीजनेबल, राइट और वारंटेड। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, he has, he has made some crude and unwarranted remarks on his Punjab counterpart. Crude का भी मतलब होता है अभद्र भाषा का प्रयोग करना, अभद्र मतलब अभद्र टिप्पणियां करना, इस तरह से इस, अ, लैंग्वेज का यूज करना, उसे बोला गया है क्रूड। तो, अ, अ, कोई व्यक्ति ये बोल रहा है कि उसने अपने जो काउंटर पार्ट थे, पंजाब काउंटर पार्ट, काउंटर पार्ट का मतलब होता है ये मुख्यमंत्री के लिए यूज हुआ है वर्ड, जैसे अलग-अलग राज्यों के अलग-अलग मुख्यमंत्री होते हैं, तो पंजाब, अ, जैसे यूपी का मुख्यमंत्री कोई और है, अ, पंजाब का कोई और है, वो तो वो आपके समकक्ष हुए, मतलब एक समान कार्य करने वाले। तो वही बोला गया है कि उसने कुछ एक ऐसे रिमार्क्स दिए अपने पंजाब, जो मुख्यमंत्री थे पंजाब में, उनके प्रति उसने अभद्र टिप्पणी का, अभद्र शब्दों का प्रयोग किया। अगला हमारा शब्द है इनऑक्यूअस। इनऑक्यूअस वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। इनऑक्यूअस का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि हमें बिल्कुल भी हानि ना पहुंचाए, सीधा साधा या हानि रहित कोई चीज़, उसे बोला जाएगा इनऑक्यूअस। इनऑक्यूअस के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं हार्मलेस, इनोसेंट, इनऑफेंसिव, सेफ और बिनाइन। एंटोनिम्स है ऑब्नॉक्शियस, हार्मफुल, ऑफेंसिव और डिस्ट्रक्टिव। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, I made an innocuous remarks about teachers and she got really angry. कि मैंने अध्यापकों के प्रति जो है बिल्कुल भी ऐसा कोई मैंने रिमार्क नहीं किया जो कि, आ, ऐसा कोई मैंने कुछ नहीं बोला जो कि उन्हें हानि पहुंचाए, परंतु फिर भी वो टीचर, एक टीचर थी, बिल्कुल वो एकदम बिल्कुल एंग्री हो गई, नाराज़ हो गई, वो एक्चुअली में ही नाराज़ हो गई। अगला हमारा शब्द है परवर्स। परवर्स यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है वर्ड। परवर्स होता है ऐसा कोई काम या ऐसी कोई बात जो कि अनएक्सेप्टेबल हो, जिसे स्वीकार ही ना किया जा सके, अमान्य व्यवहार या ऐसा कोई व्य-, ऐसा किसी के साथ व्यवहार करना या फिर ऐसा कोई गलत काम करना, दुष्कर्म करने वाला या दुष्कर्म कार्य करना जो कि मॉरली एक्सेप्टेबल ना हो, that is called perverse. Perverse के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं कॉन्ट्रेरी, ऑब्स्टिनेट, स्टबर्न, परवर्टेड और डिप्रेव्ड। एंटोनिम्स है एग्रीएबल, रीजनेबल, गुड, टॉलेंट और कंप्लायंट। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप, Dinesh gets perverse pleasure from shocking his parents.
तो ये बात की गई है कि दिनेश को बहुत पूर्णतः आनंद आनंद आता है अपने पेरेंट्स को चकित कर देने में, शॉक करने में, उन्हें बिल्कुल उसे बिल्कुल इस तरह से वो व्यवहार करता है, तो इस तरह से व्यवहार करने में उसे बड़ा आनंद प्राप्त होता है। अगला हमारा शब्द है सेडिशन। सेडिशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। सेडिशन का मतलब होता है हुड़दंग करना, दंगेबाजी करना, सरकार के खिलाफ नारेबाजी करना या राजद्रोह करना, अपने देश के ही प्रति विद्रोह करना, उसे बोला जाता है सेडिशन। सेडिशन के आप सिनोनिम्स दे सक, देख सकते हैं ट्रेजन, इंसरेक्शन, रिबेलियन और रेवोल्यूशन। एंटोनिम्स है लॉयल्टी, एलिजियंस, ओबीडियंस और डिवोशन। एग्जाम्पल देख लीजिए, Government officials charged him with sedition. तो किसी व्यक्ति की बात हो रही है कि सरकारी अधिकारियों ने उसके ऊपर कई तरह के राजद्रोह के या विद्रोह के चार्जेस, आरोप लगाए। अगला हमारा शब्द है एनमिटी। एनमिटी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एनमिटी का मतलब होता है किसी से किसी तरह की दुश्मनी रखना, वैर की भावना रखना या शत्रुता रखना, उसे बोला गया है एनमिटी। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं हॉस्टिलिटी, एनिमोसिटी, एंटागनिज्म और एंटीपैथी। एंटोनिम्स है लव, फ्रेंडशिप, अफेक्शन और बेनेवोलेंस। एग्जाम्पल देख लीजिए, I think there is an historic enmity between them. कोई व्यक्ति ये बात कर रहा है कि मैं, मैं ये सोचता हूँ या मेरा ये विचार है, मेरा ये मानना है कि किन्हीं दो व्यक्तियों के बीच में बहुत मतलब पुरानी शत्रुता है, बहुत मतलब पुरानी पुश्तैनी कोई दुश्मनी है। अगला हमारा शब्द है डिस्कंसर्टिंग। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। डिस्कंसर्टिंग का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो कि हमें किसी तरह की परेशानी में डाल दे, चिंता में डाल दे, परेशान कर देने वाली कोई बात, उसे बोला जाता है डिस्कंसर्टिंग। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं अपसेटिंग, डिस्टर्बिंग, कंफ्यूजिंग और अनसेटलिंग। एंटोनिम्स है कंफर्टिंग, प्लीजिंग, एफेबल और अम्यूजिंग। एग्जाम्पल देख लीजिए, she was disconcerted when everyone stops stopped and talking and looked at her. मतलब एक महिला की बात की गई है कि वो थोड़ी सी परेशान सी नज़र आई, थोड़ी सी चिंता में नज़र आई जब सबने बातें बंद कर, मतलब बोलना बंद कर दिया और सभी उसकी तरफ देखने लगे, तो वो थोड़ी सी परेशान नज़र आई, चिंता में नज़र आई। अगला हमारा शब्द है डिस डिसप्रपोर्शनेट। डिसप्रपोर्शनेट वर्ड जो है यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। डिसप्रपोर्शनेट का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो कि एक्सेप्ट ना की जा सके, असंगत हो, बेमेल हो या असमान होना, उसे बोला जाता है डिसप्रपोर्शनेट। डिसप्रपोर्शनेट के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं एक्सेसिव, अनइक्वल, अनरीजनेबल, लॉपसाइडेड और अनइवन। एंटोनिम्स है इक्वल, कमेंसुरेट, बैलेंस्ड और इवन। एग्जाम्पल देख लीजिए, a disproportionate amount of time was devoted to one topic. ये बात कही गई है, कही गई है कि केवल एक ही सब्जेक्ट पे, एक ही टॉपिक पे है बहुत सारा समय जो है वो दिया गया, जो कि बिल्कुल से असंगत था, बेमेल था, मतलब इतना समय एक ही टॉपिक पर, एक ही विषय पर नहीं देना चाहिए था।
अगला हमारा शब्द है प्रॉम्प्टिट्यूड। प्रॉम्प्टिट्यूड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। प्रॉम्प्टिट्यूड का मतलब होता है किसी भी काम को करते समय, मतलब किसी भी कार्य को बड़ी फुर्ती से करना, एकदम पलक झपकते ही एक्शन लेना, तत्परता के साथ करना, उत्साह के साथ करना, जोशो खरोश के साथ करना, मुस्तैदी से करना, उसे बोला गया है प्रॉम्प्टिट्यूड। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं एलेक्रिटी, रेडीनेस, प्रिपेयर्डनेस, विलिंगनेस और फॉरवर्डनेस। एंटोनिम्स है डिले, लेटनेस, स्लोनेस, टार्डीनेस और चैलेंज। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, with surprising promptitude the police booked her under penal sections. तो ये बात पुलिस के बारे में बात कही गई है कि बिल्कुल से आश्चर्यजनक तरीके से ही, बड़े ही अप्रत्याशित रूप से, एकदम से ही तुरंत जिसे हम बोल सकते हैं, पुलिस ने जो है किसी महिला के खिलाफ विभिन्न पेनल सेक्शंस के तरफ तहत मुकदमा दर्ज कर दिया। अगला हमारा शब्द है कैविलियर। कैविलियर वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। कैविलियर वैसे नाउन, नाउन की तरह यूज होता है, कैविलियर नाउन भी होता है, यहाँ एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। कैविलियर का मतलब तो होता है वैसे घुड़सवार, या फिर आ, किसी से हम बहुत ही लापरवाही से बिहेव करना या बहुत ज़्यादा अभिमानी होना, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज़ हुआ है एडिटोरियल में, कैविलियर। अदरवाइज ये घुड़सवार भी आप याद रख सकते हैं कैविलियर को, डिपेंड करता है किस कंटेक्स्ट में वर्ड यूज़ हुआ है। आज ये वर्ड यूज़ हुआ है लापरवाही की सेंस में, अभिमानी की सेंस में, that is called cavalier. Synonyms आप देख सकते हैं एरोगेंट, रॉयलिस्ट, डिसडेनफुल, प्राउड, प्राउड और हॉर्समैन। एंटोनिम्स है हम्बल, डिसेंट, मॉडेस्ट और पोलाइट। एग्जाम्पल देख लीजिए, the editor takes a cavalier attitude to the concept of fact checking. तो ये संपादक की बात की गई है, एडिटर की बात की गई है कि एडिटर जो है, जो जब कंसेप्ट चेक का कोई आ, आ, मतलब तथ्य, जब तथ्यों को चेक करना होता है, फैक्ट को, कि, कि कोई बात कितनी सच है, तो उस पर जो एडिटर का बिहेव होता है वो बड़ा ही अड़ियलपन सा होता है, बड़ा ही वो मतलब इस तरह से बिहेव करता है लापरवाही के साथ, या इस तरह से उसका एटीट्यूड रहता है, अड़ियलपन की तरह उसका एटीट्यूड होता है संपादक का। अगला हमारा शब्द है एपरेंट। एपरेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है वर्ड। एपरेंट का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो बिल्कुल एकदम साफ तौर पे दिखाई दे, स्पष्ट तौर पे दिखाई दे, साफ तौर पर, प्रत्यक्ष तौर पर कोई चीज़ हमें समझ आए या दिखाई दे, that is called apparent. Synonyms आप देख सकते हैं ऑब्वियस, एविडेंट, क्लियर, मैनिफेस्ट और विजिबल। एंटोनिम्स है अनक्लियर, ऑब्सक्योर, ड्यूबियस और कवर्ड। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, it quickly became apparent to us that our teacher could not speak French. कि ये हमें जल्दी ही मालूम हो चुका था, जल्दी ही साफ तौर पे हमें यह पता लग चुका था कि हमारा जो टीचर है, अध्यापक है, उसे फ्रेंच नहीं आती है, वो फ्रेंच नहीं बोल सकता है।
अगला हमारा शब्द है ट्रिवियल। ट्रिवियल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। ट्रिवियल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जिसे हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंस ना दें, बिल्कुल तुच्छ होना या बहुत छोटी सी कोई चीज़ होना, उसे बोला जाता है ट्रिवियल, जिसे हम उतना महत्व ना दें, that is called trivial. Synonyms आप देख सकते हैं अनइम्पॉर्टेंट, माइनर, स्मॉल, स्लाइट और लिटिल। एंटोनिम्स है इंपॉर्टेंट, सिग्निफिकेंट, ग्रेट और मेजर। एग्जाम्पल देख लीजिए, अ ट्रिवियल डिटेल और प्रॉब्लम। तो ये बात की गई है कि छोटी सी कोई डिटेल है या फिर इस तरह से छोटी सी कोई समस्या है जो उतना महत्व नहीं रखती है। अगला हमारा शब्द है फोमेंट। फोमेंट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। फोमेंट का मतलब होता है किसी को किसी काम के लिए भड़काना, उकसाना, उत्तेजित करना किसी को, उसे बोला गया है फोमेंट। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं provoke, instigate, incite, agitate. Antonym से अबेट, चेक, सूथ और क्वाइट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, they accused strike leaders of fomenting violence. ये बात की जा रही है कि उन्होंने जो आ, किसी स्ट्राइक के जो लीडर्स थे, नेता थे किसी हड़ताल के, उन्होंने उन पर इल्ज़ाम लगाया कि वो वॉयलेंस को, हिंसा को जो है वो भड़का रहे हैं। अगला हमारा शब्द है परफंक्टरी। परफंक्टरी यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है वर्ड, इंपॉर्टेंट ये वर्ड है परफंक्टरी। परफंक्टरी का मतलब होता है असावधानी बरतना, किसी कार्य को करते हुए बेपरवाही, लापरवाही बरतना, असावधानी बरतना, उसे बोला जाता है परफंक्टरी। परफंक्टरी के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं कैजुअल, केयरलेस, इंडिफरेंट, क्विक और नेग्लिजेंट। एंटोनिम से अटेंटिव, केयरफुल, प्रूडेंट, माइंडफुल और डिलीजेंट। एग्जाम्पल देख लीजिए, she gave the list only a perfunctory glance. तो किसी तरह की लिस्ट की बात की जा रही है, सूची की बात की जा रही है कि उस सूची पर, उस लिस्ट पर महिला ने जो है लापरवाही से ही केवल सिर्फ थोड़ी सी नज़र मारी, असावधानी से या लापरवाही से, बेपरवाही से सिर्फ थोड़ी सी नज़र ही उसने मारी किसी लिस्ट पर, नज़र दिए मतलब बिल्कुल लापरवाही से। अगला हमारा शब्द है इनकार्सरेशन। इनकार्सरेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इनकार्सरेशन का मतलब होता है किसी को कैद करना, नज़रबंद करना या फिर जेल में डाल देना, उसे बोला गया है इनकार्सरेशन। इनकार्सरेशन के सिनोनिम्स है कस्टडी, इम्प्रिजनमेंट, अरेस्ट और डिटेंशन। एंटोनिम्स है रिडम्पशन, रिलीज, लिबरेशन और फ्रीडम। एग्जाम्पल देख लीजिए, they were kept they were kept in incarceration for ten days. तो किन्हीं व्यक्तियों की बात हो रही है कि उन्हें कम से कम दस दिनों तक जेल में डाल दिया गया, रखा गया। अगला हमारा शब्द है डिस्पैरिटीज। यहाँ से दूसरा एडिटोरियल भी शुरू हो रहा है। डिस्पैरिटीज का मतलब होता है किसी से मतलब असमानतापूर्वक व्यवहार करना, मतलब अच्छा, मतलब इक्वली ट्रीट ना करना या चीज़ों में असमानता होना, अनुचित रूप से व्यवहार करना, किसी से भेदभाव करना, that is called disparities. Synonyms आप देख सकते हैं डिफरेंसेस, डिस्क्रिपेंसीज, इनइक्वालिटीज, डाइवर्जेंसेस और डिस्क्रिपेंसी। एंटोनिम्स है इक्वालिटीज, सेम, एक्यूरेसी और सर्टेनिटी। एग्जाम्पल देख लीजिए, health care disparities exist in all fields of medicine. तो ये चिकित्सा के क्षेत्र की बात की जा रही है कि जो हेल्थ केयर अनुचि-, अ, मतलब इस तरह की जो असमानताएँ हैं, डिस्पैरिटीज हैं, वो पाई जाती हैं मेडिसिन के हर क्षेत्र में। अगला हमारा शब्द है डिसरप्टेड। डिसरप्टेड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। डिसरप्टेड का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह का कोई व्यवधान पैदा करना, बाधा पैदा करना, ना होने देना किसी काम को, उसे बोला गया है डिसरप्टेड। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं डिस्टर्ब्ड, इंटरप्टेड, अपसेट और ब्रोकन। एंटोनिम्स है कॉन्टिन्यूअस, असिस्टेड, ऑर्गेनाइज्ड और ट्रबल शॉट। एग्जाम्पल देख लीजिए, the strike severely disrupted flights to New Delhi. Severely का मतलब होता है बहुत बुरी तरह से, तो किसी तरह की जो हड़ताल थी उसने बहुत बुरी तरह से जो दिल्ली के लिए फ्लाइट्स थी उनको बाधित कर दिया, पूरी तरह से विघ्न पैदा कर दिया उड़ानों में। अगला हमारा शब्द है एप्रीहेंशन। एप्रीहेंशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। एप्रीहेंशन का मतलब होता है किसी भी, किसी से हमें बहुत ज़्यादा भय लग रहा हो, डर लग रहा हो, तो उसे बोला जाता है एप्रीहेंशन। मतलब हम कंफर्टेबल फील ना कर रहे हो तो किसी से किसी तरह का कोई भय लगना, डर लगना, कोई बुरा घटित होने की आशंका होना, that is called apprehension, भय, चिंता, डर। या हम बोल सकते हैं गिरफ्तारी करने की सेंस में भी ये वर्ड यूज हो जाता है एप्रीहेंशन। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं एंग्जाइटी, फियर, वरी और ट्रेपिडेशन। एंटोनिम्स है कॉन्फिडेंस, कामनेस, ईज और पीस। एग्जाम्पल देख लीजिए, it reflects real anger and apprehension about the future. तो किसी कोई बात की जा रही है कि ये दिखाता है भविष्य के बारे में पूरी तरह से गुस्सा और चिंता भरी, डर भरी स्थिति ये दिखाता है। अगला हमारा शब्द है प्रिकर्सर। प्रिकर्सर यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। प्रिकर्सर का मतलब होता है हम पहले वाली कोई बात कर रहे हैं, पूर्ववर्ती कोई चीज़, किसी पूर्ववर्ती कोई व्यक्ति भी हो सकता है किसी पद पर, या कोई बात हो सकती है, कोई कानून हो सकता है, पूर्व प्रभावी, पूर्ववर्ती, उसे बोला गया है प्रिकर्सर, मतलब पहले वाला। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं प्रीडिसेसर, हार्बिंजर, एंटीसीडेंट, एंसेस्टर और फोरगर। एंटोनिम्स है डिसिडेंट, हेयर, ऑफस्प्रिंग और चाइल्ड। एग्जाम्पल आप देखते हैं, the quit India movement was a precursor to the Indian independence struggle. तो ये हम सभी जानते हैं कि भारत छोड़ो जो आंदोलन था वो पहले घटना थी हमारी स्वतंत्रता के, इंडियन इंडिपेंडेंस जो हम, हम स्वतंत्रता के लिए जो भी स्ट्रगल हुआ उससे पहले ये मूवमेंट हुआ, क्विट इंडिया मूवमेंट, उससे ये पहले हुआ। अगला हमारा शब्द है स्पॉन। स्पॉन यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। स्पॉन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का विस्तार होना, विकास होना किसी चीज़ का या फिर जन्म देना, उसे बोला गया है स्पॉन। स्पॉन अगर नाउन की तरह वर्ड यूज़ होता है तो उसका मतलब होता है जैसे मेंढक या मछली के जो अंडे होते हैं, मतलब वो विकसित जब होते हैं, फूटते हैं, तो उस कंटेक्स्ट में भी ये वर्ड यूज़ हो सकता है। एडिटोरियल में ये वर्ड यूज़ हुआ है किसी भी चीज़ का बढ़ना, विस्तार होना या जन्म होना किसी चीज़ का, that is called spawn. Spawn के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं एंजेंडर, जनरेट, बिगेट, प्रोड्यूस और क्रिएट। एंटोनिम्स है डिस्ट्रॉय, एडमोनिश, एंसेस्टर और एनाइलेट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, common entrance test spawn the coaching industry. तो ये मैंने जो सेंटेंस है ये एडिटोरियल से ही उठाया है कि कॉमन एंट्रेंस जो टेस्ट है इसने क्या किया है, कोचिंग जो व्यवसाय है, इंडस्ट्री है, इसको बढ़ावा दिया है, जन्म दिया है, इसका विस्तार होगा इस चीज़ से। तो ये लास्ट वर्ड था आज की the Hindu editorial vocabulary से। रिवीजन करते हैं फटाफट से। पहला हमारा वर्ड था अनवारंटेड। अनवारंटेड का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो कि बिल्कुल भी, बिल्कुल ही अन्याय संगत हो, अनुचित हो, उसे बोला जाता है अनवारंटेड। अगला हमारा शब्द है इनऑक्यूअस। इनऑक्यूअस का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि बिल्कुल भी हमें हानि ना पहुंचाए, हार्मलेस, उसको बोला गया है इनऑक्यूअस। अगला हमारा शब्द है परवर्स। परवर्स का मतलब होता है ऐसा व्यवहार करना या ऐसा कार्य करना जो कि नैतिक तौर पर बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल ना हो सोसाइटी के द्वारा, उसे बोला गया है परवर्स। अगला हमारा शब्द है सेडिशन। सेडिशन का मतलब होता है अपने देश के प्रति किसी तरह का राजद्रोह करना, विद्रोह करना, दंगा या इस तरह से कोई कार्य करना, उसे बोला गया है सेडिशन। अगला हमारा शब्द है एनमिटी। एनमिटी का मतलब होता है आ, किसी के भी प्रति शत्रुतापूर्ण भावनाएं रखना या फिर दुश्मनी होना दो लोगों के बीच आपस में, उसे बोला गया है एनमिटी। अगला हमारा शब्द है डिसकंसर्टिंग। डिसकंसर्टिंग का मतलब होता है परेशानी में रहना, चिंता में रहना, उसे बोला गया है डिसकंसर्टिंग। परेशान कर देने वाली कोई चीज़, चिंता में डाल देने वाली कोई चीज़, दैट इज कॉल्ड डिसकंसर्टिंग। अगला हमारा शब्द है डिसप्रपोर्शनेट। डिसप्रपोर्शनेट का भी मतलब होता है असामान्य रूप से चीज़ों का होना, अनुचित रूप से, असामान्य रूप से, बेमेल तरीके से, उसे बोला गया है डिस्पोर्श डिसप्रपोर्शनेट, अनुचित तरीके से कोई चीज़ होना, दैट इज कॉल्ड डिसप्रपोर्शनेट। अगला हमारा शब्द है प्रॉम्प्टिट्यूड। प्रॉम्प्टिट्यूड का मतलब होता है तुरंत कार्रवाई करना, तुरंत एक्शन लेना एकदम, या फिर बहुत ज़्यादा मुस्तैदी दिखाना, चुस्ती फुर्ती दिखाना, बहुत ज़्यादा उत्साह उत्साह दिखाना किसी चीज़ को करने के लिए, दैट इज कॉल्ड प्रॉम्प्टिट्यूड। अगला हमारा शब्द है एपरेंट। एपरेंट का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि एकदम स्पष्ट तौर पर साफ देखी जा सके, साफ समझी जा सके, दैट इज कॉल्ड एपरेंट. अगला हमारा शब्द है कैवेलियर। कैवेलियर के मैंने दो मतलब आपको बताए हैं, एक तो घुड़सवार जो घोड़े की सवारी करता है उसे बोला जाता है कैवेलियर। एडिटोरियल में ये वर्ड यूज हुआ है आज घमंडी की सेंस में, एकदम जिसे बहुत ज़्यादा घमंड हो, अभिमान, अभिमानी, दैट इज कॉल्ड कैवेलियर। अगला हमारा शब्द है फोमेंट। फोमेंट का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो कि, फोमेंट का मतलब होता है किसी को उकसाना, हम किसी को किसी काम को करने के लिए उकसा रहे हैं, भड़का रहे हैं, तो उसे बोला जाएगा फोमेंट, किसी को उकसाना, भड़काना। अगला हमारा शब्द है ट्रिवियल। ट्रिवियल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि बिल्कुल भी महत्व ना रखती हो, जो कि अनइम्पॉर्टेंट हो, उसे बोला जाता है ट्रिवियल। अगला हमारा शब्द है इनकारसरेशन। इनकारसरेशन का मतलब होता है किसी को जेल में डाल देना या नज़रबंद कर देना, उसे बोला गया है इनकारसरेशन। अगला हमारा शब्द है परफंक्टरी। परफंक्टरी का मतलब होता है लापरवाही से, बेपरवाही से कोई काम करना, बिल्कुल भी सावधानी ना बरतना, उसको बोला गया है परफंक्टरी। अगला हमारा शब्द है डिस्पैरिटीज। डिस्पैरिटीज का मतलब होता है पक्षपात करना या अनुचित व्यवहार करना, अमान्य व्यवहार करना, इस तरह की चीजें करना, भेदभाव करना, दैट इज कॉल्ड डिस्पैरिटीज। अगला हमारा शब्द है डिसरप्टेड। डिसरप्टेड का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह की कोई बाधा डालना, रोड़ा अटकाना, अड़ंगा पैदा करना, दैट इज कॉल्ड डिसरप्टेड। अगला हमारा शब्द है एप्रीहेंशन। एप्रीहेंशन का मतलब होता है भय की स्थिति में है, हम बहुत ज़्यादा चिंता में है, डर की स्थिति में है, या फिर किसी को जेल में डाल देना, उस कंटेक्स्ट में भी ये वर्ड यूज होता है एप्रीहेंशन। अगला हमारा शब्द है प्रिकर्सर। प्रिकर्सर का मतलब होता है हम पूर्व स्थिति के बारे में बात कर रहे हैं कि पहले स्थिति क्या थी, पहले पूर्ववर्ती जो घटित हो चुका है, दैट इज कॉल्ड प्रिकर्सर। और हमारा लास्ट वर्ड था स्पॉन। स्पॉन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का बढ़ना, वृद्धि होना किसी भी चीज़ में, विकसित होना किसी चीज़ का, पैदा होना कोई चीज़, जन्म लेना किसी का, दैट इज कॉल्ड स्पॉन। तो ये लास्ट वर्ड था आज की the Hindu editorial vocabulary का। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक का बटन प्रेस कर दीजिएगा, हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.